जेवर एयरपोर्ट की सौगात। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गौतम बुद्ध नगर को जेवर एयरपोर्ट की बड़ी सौगात देने के लिए जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक आज दोपहर एक बजे ये कार्यक्रम होना है और इसी के साथ uttar pradesh पांच अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला पहले राज्य बन जाएगा। आधारशिला कार्यक्रम के लिए पूरी तैयारियां हो चुकी हैं और पूरे कार्यक्रम स्थल को एसपीजी ने अपने हैंडओवर में ले लिया है। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, साथ ही भव्य तरीके से मंच को सजाया भी गया है। मंच को सजाने में 20 क्विंटल फूलों की लड़ियां लगाई जा रही हैं ताकि मंच को भव्य और, और ज्यादा खूबसूरत भी बनाया जा सके। साथ ही आपको ये भी बता दें कि वीवीआईपी और पार्टी के नेताओं के बैठने के लिए खास व्यवस्था की गई है ताकि उनको कार्यक्रम के दौरान किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत ना हो सके। वहीं आम जनता के लिए भी बेहतर तैयारी की गई है और हर जिले के लिए अलग से ब्लॉक भी बनाया गया है ताकि उन ब्लॉक में उन जिलों के लोग बैठ सकें और सुरक्षा के लिहाज से पूरे जनसभा स्थल पर सीसीटीवी कैमरे भी लगाए गए हैं। आम जनता को जनसभा में आने के लिए 20 द्वार तैयार उनके लिए की, किए गए हैं ताकि जनसभा में आने वाले लोगों को कोई दिक्कत ना हो। गाड़ियों की पार्किंग के लिए 10 पार्किंग स्थल तैयार किए गए हैं, जिसमें मीडिया पार्किंग स्थल से लेकर वीवीआईपी पार्किंग स्थल भी शामिल है। आपको बता दें कि दिल्ली एनसीआर में जेवर एयरपोर्ट दूसरा International Airport होगा। माना यह भी जा रहा है कि इस एयरपोर्ट के बनने से इंदिरा गांधी International Airport पर दबाव काफी कम हो जाएगा। ऐसे में एयरपोर्ट के पहले चरण को पूरा होने की उम्मीद जो है पहले चरण की वो 2024 तक की है और पहले चरण में दस हजार पचास करोड़ रुपए की लागत लगाई जा रही है। बताया जा रहा है कि पहले चरण के पूरे होने पर एयरपोर्ट की सालाना क्षमता एक करोड़ से ज्यादा यात्रियों की हो सकती है। तो बड़ी सौगात आज ये मिलने जा रही है यूपी को। आपको बता दें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ ही देर बाद पहुंचेंगे जेवर, जहां पर वो कार्यक्रम में जेवर एयरपोर्ट के शिलान्यास करेंगे, आधारशिला रखेंगे। और ऐसे में आपको बता दें कि आज वहां पर भव्य कार्यक्रम बीजेपी की तरफ से रखा गया है। हालांकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उनसे पहले ही वहां पर पहुंच जाएंगे। तो ऐसे में जेवर एयरपोर्ट की बड़ी सौगात तो चुनाव से पहले यूपी की जनता को मिलने जा रही है। साथ ही साथ कार्यक्रम को लेकर तमाम तरह की जो तैयारियां हैं वो जोरों शोरों से की गई है। लेकिन जेवर International Airport की खासियत क्या है ये भी आपको बताना बहुत जरूरी है। इसलिए आपको बता दें कि जेवर एयरपोर्ट में पांच रनवे बनाए जाएंगे और ऐसे में बता दें कि पहले चरण में दो रनवे बनाए जाएंगे। खासियत क्या है जेवर एयरपोर्ट की, ये लगातार हम आप ये आपको बताएंगे कि पांच रनवे बनाए जाएंगे और पहले चरण में दो रनवे होंगे, दूसरे चरण में इसे बढ़ाकर पांच कर दिया जाएगा, यानी कि दो चरणों में काम किया जाएगा। और साथ ही आपको बता दें तैंतीस सौ एकड़ जमीन पर पूरा ये एयरपोर्ट जो है वो बनाया जाएगा। उसके अलावा नॉर्थ रनवे पर वीवीआईपी टर्मिनल होगा।
और रनवे की लंबाई जो होगी वो चार किलोमीटर से भी ज्यादा की होगी। साथ ही ये भी आपको बता दें कि दोनों रनवे के आसपास कुल एक सौ छियासी विमानों को पार्क करने के लिए स्टैंड मौजूद होंगे, यानी कि बहुत ज्यादा बड़ा ये एयरपोर्ट होने वाला है। वहीं एयरपोर्ट के भीतर रेलवे स्टेशन, मेट्रो या हाई स्पीड ट्रेन जैसी सुविधा भी होगी। वहीं नॉर्थ और साउथ दोनों रनवे के बीच ही एटीसी टावर का निर्माण भी किया जाएगा और साथ ही एयरपोर्ट के भीतर एक बड़ा सेंट्रल किचन भी तैयार किया जाएगा। ये तमाम खासियत जो है वो इस एयरपोर्ट में देखने को मिलेंगी। और वहीं आपको बता दें कि साउथ रनवे के दाईं ओर एक तालाब का भी निर्माण होगा ताकि बारिश के पानी को जमा करने का इंतजाम वहां पर हो सके। तो ये तमाम खासियत जो थी वो jewar airport की थी। और साथ ही साथ अब आपको ये भी हम आगे बताएंगे कि किन शहरों से कितने किलोमीटर की दूरी पर ये पड़ेगा एयरपोर्ट, ये भी बताएंगे। लेकिन ऐसे में आज जो ये बड़ी सौगात uttar pradesh की जनता को मिलने जा रही है, कहीं ना कहीं इसे बेहद महत्वपूर्ण भी माना जा रहा है, क्योंकि अब uttar pradesh में दो से तीन महीने बाद विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं और चुनाव बेहद नजदीक है। इसीलिए एक बड़ा मेगा कार्यक्रम ये बीजेपी की तरफ से रखा गया है। और इसी को देखते हुए आपको बता दें कि कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो अब से कुछ ही देर बाद पहुंचेंगे, लेकिन उनसे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी पहुंच जाएंगे। साथ ही वहां पर इस इतने बड़े कार्यक्रम के लिए तैयारियां जो हैं वो कई दिनों पहले से चल रही थी। लोगों का आना सुबह से ही वहां पर शुरू हो गया, क्योंकि जेवर के लोगों में भी खासा उत्साह इस कार्यक्रम को लेकर देखा जा रहा है। और ऐसे में पूरी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर लिए गए हैं, कई गेट बनाए गए हैं एंट्री और एग्जिट के लिए। सुरक्षा के लिहाज से सीसीटीवी कैमरे भी लगाए गए हैं, एक बड़ा स्टेज भी बनाया गया है जहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनसभा को संबोधित करेंगे। हालांकि स्टेज के पीछे भी एक जगह बनाई गई है जहां पर आधारशिला रखने का कार्यक्रम जो है वो होगा और उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा होगी। और आपको ये भी बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी जनता को संबोधित वहां पर करते हुए नजर आएंगे। और ऐसे में साथ ही बता दें कि बड़ी सौगात तो ये जनता को मिलेगी ही, लेकिन इस लिहाज से इसको काफी बड़ा भी माना जा रहा है, क्योंकि विधानसभा चुनाव भी बेहद अब uttar pradesh में नजदीक है। इसीलिए पूर्वांचल के बाद अब पश्चिमी यूपी पर चुनाव को देखते हुए बीजेपी फोकस कर रही है।